तमाम प्रयासों के बावजूद भी कैथल में बीजेपी क्यों नहीं खड़ा कर पाई अपना मजबूत चेहरा? कैथल विधानसभा के अंदर तमाम प्रयास के बाद भी अभी तक भाजपा अपना कोई मजबूत चेहरा नहीं खड़ा कर पाई है। जैसा कि हमने वीडियो के पिछले भाग में बताया था कि कैथल विधानसभा से मौजूदा विधायक LILA RAM GUJJAR अभी तक अपने विधानसभा क्षेत्र में अपना आधार मजबूत करने में पूरी तरह नाकाम साबित हुए हैं। कैथल में बीजेपी का कोई मजबूत चेहरा ना खड़ा होने के पीछे मुख्यतः दो बड़े कारण माने जा सकते हैं, जिसमें सबसे बड़ा कारण देखा जा सकता है कि स्थानीय नेताओं के आपसी विरोधाभास कम होने का नाम नहीं ले रहे। पिछले तीन सालों में देखा गया है कि कैथल विधानसभा में बीजेपी के नेता एक दूसरे की टांग खींचते नजर आए हैं, जिसकी वजह से आने वाले विधानसभा चुनाव में बीजेपी को काफी नुकसान झेलना पड़ सकता है। पिछले दिनों जब मुख्यमंत्री नायब सैनी कैथल में कार्यकर्ता सम्मेलन में पहुंचे थे, तब देखा गया था कि मुख्य स्टेज पर कैथल शहर की नगर परिषद चेयरपर्सन सुरभि गर्ग, जो भाजपा से ही संबंध रखती हैं, उनकी कहीं भी कुर्सी नजर नहीं आई। इतने बड़े बीजेपी के कार्यक्रम में चेयरपर्सन की कुर्सी स्टेज से यूं गायब हो जाना अपने आप में स्थानीय नेताओं पर सवाल खड़े करता है। कैथल जिले के बीजेपी के कार्यक्रमों में अक्सर ऐसा देखा गया है कि किसी कार्यक्रम में LILA RAM GUJJAR नहीं मिलते तो किसी में सुरभि गर्ग का ना होना स्थानीय नेताओं के आपसी विरोधाभास की ओर इशारा करता है। अभी कुछ दिन पहले भाजपा ने जैसे ही कैथल जिले के जिला अध्यक्ष अशोक गुज्जर को हटाकर मुनीष कठवाड़ को बनाया तो पूरे जिले के बीजेपी नेताओं का नवनियुक्त जिलाध्यक्ष को बधाई देने के लिए तांता लग गया। लेकिन इसी दौरान हमने ये भी देखा कि कैथल विधानसभा से बीजेपी के मौजूदा विधायक लीलाराम इस पूरे प्रकरण में कहीं भी नजर नहीं आए, जो अपने आप में दिखाता है कि खुद बीजेपी पार्टी के स्थानीय नेताओं के द्वारा ही विधायक लीलाराम को आए दिन हाशिए की ओर धकेला जा रहा है। अब बात करते हैं दूसरे कारण की। कैथल विधानसभा में कांग्रेस नेता रणदीप सुरजेवाला के सामने बीजेपी द्वारा विधानसभा चुनाव के लिए अलग-अलग चेहरों को तवज्जो देना भारी पड़ सकता है। पिछले तीन चार सालों के दौरान देखा गया है कि पहले जहां बीजेपी में कैथल के अंदर LILA RAM GUJJAR एक मजबूत चेहरे के तौर पर सामने आए थे, उनको आज स्थानीय नेताओं व पार्टी द्वारा किनारे कर दिया गया है। कैथल के अंदर लीलाराम को किनारे करने के बाद बीजेपी व स्थानीय नेताओं द्वारा शहर की सरकार कही जाने वाली सुरभि गर्ग को अच्छा खासा प्रोजेक्ट किया गया था, जिसकी वजह से नगर परिषद चेयरपर्सन सुरभि गर्ग एक हद तक बीजेपी के मुख्य स्थानीय नेताओं में शामिल हो पाई थी। लेकिन अब लोकसभा चुनाव के बाद से देखा जा सकता है कि पार्टी के स्थानीय नेताओं द्वारा सुरभि गर्ग को भी किनारे किया जा रहा है, जो अपने आप में दिखाता है कि इस तरीके से पार्टी के मुख्य चेहरों को अच्छा खासा प्रोजेक्ट करने के बाद किनारे कर देना आने वाले विधानसभा चुनाव में बीजेपी को भारी पड़ सकता है। कैथल विधानसभा के लिए बीजेपी का मुख्य चेहरा तैयार ना हो पाने के पीछे आप क्या कारण मानते हैं, इस पर अपनी राय कमेंट के माध्यम से दे सकते हैं। फिलहाल KaithalBAGNews की इस पूरी चर्चा में इतना ही।